चलिए दोस्तों आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ ना वो एक पंथ और दो काज कहा जाए कैसे देखिए यहाँ पर मैं कुछ प्रस्न लिख रहा हूँ और इस प्रस्नों को आपको ध्यान से दिखेगा आप लोग यह सोच रहे हैं कि उपर में लिख रहा हूँ तो नीच तो आपको प्रस्नों को रहा है दो निकालना हो तो इसका उत्तर क्या होगा कई लोग बोल रहे हैं भई कि इसका उत्तर कितना आएगा 9 सही 1 बटे 4 तो मैं आपको बता दू कि यह जो उत्तर है वो सही नहीं है बलकि गलत है ठीक है क्यों गलत है वो अभी आपके सामने प्रूफ करके बताने वाला हूँ उसी पकार यदि आपको कोई बोले 5 सही 1 बटे 2 और इसका वर्ग निकालना हो तो इसका उत्तर जो है 5 पंचे 25 और 1 बटे 4 नहीं होता है याद रखेगा यह बिलकुल गलत है आपके सामने प्रूफ करने वाला हूँ कि यह क्यों गलत है ठीक है तो इसके लिए आपको इस छोटे से वीडियो को बस पूरा देख रहा है चाहिए हना तो इसका उत्तर कैसे लाएंगे तो मैं अगर बोलू कि इसका उत्तर लाने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर जो संख्या है हना जैसे 3 है इसको एक अधिक संख्या से गुना करना है तो 4 तिया कितना हो जाएगा 12 और जो एक बटे 2 दिख रहा है उसको लि तक रहा था जब की गलत है, तो कोई भी संख्या, जिसमें इस प्रकार का संख्या हो भई, भीन ने करूप में हो, जैसे तीन सही एक बटे दो हो, और यहाँ पर एक बटे दो ही होना चीए, तो उसका उत्तर कैसे निकालेंगे, यहाँ पर जो संख्या होगा, उसको एक अधिक संक्य से गुणा करेंगे जैसे यहां पर किया है और एक बटे-दो को आपको एक बटे-चार लिखना है और आपका उततर आजाएगा लेकिन यह उततर आया कैसे तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि यह जो भीन दिख रहाए ना मिस्रविन इसको लिखने का सही तरीका क्या है तीन सही एक बटे दो है इसका मतलब है कि यहाँ पर कई बच्चे कन्फूस हो जाते कि यहाँ पर गुना का चिन्ह होगा क्या बिल्कुल गलत है यहाँ पर गुना का चिन्ह नहीं होता है बलकि यहाँ पर कौन सा चिन होता है यहाँ पर होता है प्लस का चिन है अगर आपने इस प्रकार के भिन को इस रूप में लिख लिया तो समझो आप गनित बहुत असानी से बना सकते हैं अब इसी का तो बही हमें क्या करना है अब माल ले जाए यह A है और यह क्या है B है तो इसका सुत्र हम क्या जानते है A और B का यहाँ पर क्या होता है A का स्क्वेर प्लस B का स्क्वेर प्लस 2AB यह देखे A का स्क्वेर, B का स्क्वेर और 2AB अब देखे A हमारा क्या है यहाँ पर 3 है 3 का स्क्वेर ठीक है B हमारा क्या है एक बटे दो तो एक बटे दो को हम क्या करेंगे एक बटे चार करेंगे क्योंकि स्क्वेर है ना तीन का स्क्वेर और इसका स्क्वेर चलो एक बटे दो ही लिख देते हैं यहाँ पर हम लिख देते हैं एक बटे दो और एक बटे दो का ही क्या करेंगे square यह लो एक बटे दो का ही square अब उसके बाद 2a b मतलब 2 लिखेंगे a कमान कितना है 3 है और b कमान कितना है 1 बटे 2 है मतलब 1 बटे 2 यह 2 और 2 कटा तो क्या बचा 3 बचा ठीक है और यहाँ पर 3 का square है अब इसको अगर हम हल भी करते हैं न भाई तो हमारा उत्तर कितना आएगा तीन तीया नौ और यहाँ पर तीन और बचा है इसको हम जोड़ेंगे नौ के साथ ठीक है और प्लस एक बटे दो के स्क्वेर है मतलब एक बटे चार इसको हल करेंगे कितना आएगा नौ और तीन कित बिल्कुल पर्फेक्ट है तो अब आप समाझ गया होंगे कि इस प्रकार के प्रस्णों को कैसे बनाया जाता है बहुती सरल तरीके से आप बनाना सिख भी सकते हैं और लोगों को भी सिखा सकते हैं तो अब आपको क्या करना है अगर आपको पांच सहीं एक बटे दो का स्क् सख्यास से गुना करेंगे ठीक है तो 5 ये का कितने हो जाएगा 5 ये कर 30 और एक बटे दो को आपको लिख देना है एक बटे चार तो 30 सहीं एक बटे 4 और ये आपका क्या हो गया है इसी पकार आप कोई भी संख्याले सकते हैं जैसे 7 सहीं एक बटे 2 है इसका स्वेर निकालन हो तो साथ सत्य उन्चास मत करिएगा साथ सत्य उन्चास करेंगे और एक बटे चार लिखेंगे तो क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा साथ को आप एक अधिक संख्य से कुना करेंगे साथ अठ्थे छपपन और एक बटे चार लिखेंगे तो आपका उत्तर क्या हो राइट हो जाएगा तो निश्ची दुरुप से अब आपको समझ आ गया होगा कि इस प्रकार के प्रश्णों को हल कैसे आता है निश्ची दुरुप से छोटा सा वीडियो है लेकिन बहुत ही यूनिक वीडियो है तो इस वीडियो को अधीशाधी शेयर जरूर करिएगा चलि मेरे दोस्तों मिलते हैं का और पहते निटों साथ तब तक लिए जाहीं जबारत